आज का ये लेक्चर बीए थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का क्षेत्र अर्थात अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की विषय वस्तु। उन्नीस सौ चौवन के अंतर्राष्ट्रीय शांति के कार्नेगी संस्थान के तत्वाधान में विंसेंट बेकर द्वारा संपादित एक सर्वेक्षण के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय संबंध की विषय वस्तु में निम्नांकित अंश शामिल किए जाने की अनुशंसा की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय संबंध के स्वरूप तथा प्रमुख प्रभावोत्पादक तत्वों का अध्ययन, अंतर्राष्ट्रीय जीवन के सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक संगठनों का अध्ययन, राष्ट्रीय शक्ति के तत्वों का अध्ययन, राष्ट्रीय हितों की अभिवृद्धि के साधनों का अध्ययन, राष्ट्रीय शक्ति की सीमाओं तथा नियंत्रण के तरीकों का अध्ययन, महाशक्तियों का, महाशक्तियों की विदेश नीति एवं कभी-कभी छोटे राज्यों की विदेश नीति का अध्ययन और अंतिम बिंदु है ऐतिहासिक पृष्ठभूमि तथा वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में अध्ययन करना। विंसेंट बेकर ने अंतर्राष्ट्रीय संबंध की विषय वस्तु में कतिपय अन्य बातों पर भी बल दिया है, जैसे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सैद्धांतिकरण पर बल, नीति निर्माण की प्रक्रिया के अध्ययन पर बल, समाज विज्ञान के अन्य विषयों की शोध से लाभ लेने की प्रवृत्ति तथा विभिन्न प्रकार की घटनाओं के विशेष अध्ययन पर जोर देने की प्रवृत्ति। पामर और पर्किंस का मत है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध का अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक व्यवस्था से घनिष्ठ संबंध है। हैंस जे मॉर्गेंथाउ ने राष्ट्रों के राजनीतिक संबंधों और विश्व शांति की समस्याओं को केंद्र बिंदु मानकर अंतर्राष्ट्रीय संबंध का विश्लेषण किया है। क्विंसी राइट के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय संबंध के अंतर्गत इन बातों का अध्ययन अपेक्षित है। विश्व में तनाव एवं हलचल की सामान्य दशा, आर्थिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक क्षेत्रों में राज्यों की पारस्परिक निर्भरता की मात्रा, कानून एवं मूल्यों का सामान्य स्तर, जनसंख्या तथा साधन, उपज और खपत, जीवन के आदर्श एवं विश्व संबंध की स्थिति। पामर एवं पर्किंस ने अंतर्राष्ट्रीय संबंध के विषय क्षेत्र में लगभग चार दशक पहले निम्नांकित बातों का समावेश किया था। पहला, विश्व समुदाय। दूसरा, युद्ध एवं शांति। तीसरा, विचारधारा। चौथा, राष्ट्रीय हित। पांचवा, राष्ट्रवाद, साम्राज्यवाद एवं उपनिवेशवाद। छठा, आर्थिक कारक एवं सातवां, राष्ट्रीय चरित्र।
वैश्वीकरण का अर्थ वैश्विक बाजार, वैश्विक तकनीक, वैश्विक विचार और वैश्विक एकता को बढ़ाकर अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को पुख्ता करना है। संक्षेप में अंतर्राष्ट्रीय संबंध की विषय वस्तु को इस प्रकार व्यक्त किया जा सकता है। पहला बिंदु है अंतर्राष्ट्रीय संबंध के प्रधान पात्र राज्य, स्टेट्स एज एक्टर्स। अंतर्राष्ट्रीय संबंध के प्रमुख पात्र राज्य होते हैं और इसके अंतर्गत राज्यों के बाह्य व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। राज्यों के आपसी संबंध बड़े जटिल और कई प्रकार के तत्वों जैसे भू राजनीतिक, ऐतिहासिक, धार्मिक, वैचारिक, सामरिक तत्वों से प्रभावित होते हैं। दूसरा बिंदु है अंतर्राष्ट्रीय संबंध शक्ति के अध्ययन पर बल देता है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध में जितना अधिक बल शक्ति पर दिया गया है उतना कदाचित किसी और विषय पर नहीं दिया गया है। प्रोफेसर हंस जे मॉर्गेंथाउ ने लिखा है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध प्रत्येक संबंध की भांति शक्ति के लिए संघर्ष है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध का अंतिम लक्ष्य चाहे जो कुछ भी हो, शक्ति सदैव तात्कालिक लक्ष्य रहती है। तीसरा बिंदु है अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक संस्थाओं और संगठनों का अध्ययन। आधुनिक युग में राज्यों के संबंध द्विपक्षीय न होकर बहुपक्षीय बनते जा रहे हैं और राज्यों के बहुपक्षीय संबंधों के संचालन में अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की भूमिका महत्वपूर्ण मानी जाती है। विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय संगठन राज्यों के आपसी सहयोग के महत्वपूर्ण मंच माने जाते हैं, जैसे आर्थिक क्षेत्र में यूरोपियन साझा बाजार, वर्ल्ड बैंक, कोलंबो योजना, विश्व व्यापार संगठन। इसी प्रकार के सैनिक संगठनों में NATO, SEATO, Warsaw Pact, CENTO आदि। राजनीतिक क्षेत्र में राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ आदि। प्रादेशिक संगठनों के अंतर्गत अरब लीग, अमेरिकी राज्यों का संगठन, अफ्रीकी एकता संगठन, सार्क, आसियान आदि। चौथा बिंदु है युद्ध एवं शांति की गतिविधियों के अध्ययन पर बल। अंतर्राष्ट्रीय संबंध विश्व युद्ध एवं शांति के प्रश्नों से संबंधित है। विभिन्न राष्ट्रों के बीच गंभीर आपसी मामलों के समाधान हेतु कभी-कभी युद्ध हो जाना स्वाभाविक है। हम सभी जानते हैं कि अब तो राष्ट्रों के मध्य बिना बंदूक चलाए भी युद्ध हो जाते हैं। शीत युद्ध एक, एक, एक प्रकार का स्नायु युद्ध था। अंतर्राष्ट्रीय संबंध अधिकांशतः युद्ध एवं शांति के प्रश्नों के इर्द गिर्द ही चक्कर काटते हैं।
पांचवा बिंदु है विदेश नीति निर्धारण की प्रक्रिया का अध्ययन। फेलिक्स ग्रॉस का मत है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध का अध्ययन वास्तव में विदेश नीतियों का अध्ययन है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से विभिन्न राष्ट्र अपने अपने हितों की रक्षा करने का प्रयत्न करते हैं, क्योंकि यह प्रक्रिया प्रकट रूप में राज्यों की विदेश नीति के माध्यम से ही काम करती है। इसलिए विदेश नीति के अध्ययन से अंतर्राष्ट्रीय संबंध के अध्ययन की मांग किसी हद तक पूरी हो जाती है। छठा बिंदु है अंतर्राष्ट्रीय कानून के अध्ययन पर बल। स्वतंत्र राज्यों के पारस्परिक संबंधों का संचालन करने में अंतर्राष्ट्रीय कानून का बड़ा महत्व है। जिस प्रकार समाज में व्यक्ति बिना नियमों, कानूनों एवं रीति रिवाजों के नहीं रह सकता, उसी प्रकार कोई भी राज्य बिना अंतर्राष्ट्रीय नियमों के अन्य राज्यों से अपने विभिन्न प्रकार के संबंध नहीं बना सकता। सातवां बिंदु है विदेशी व्यापार एवं अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संगठनों का अध्ययन। राज्यों के आर्थिक हित राजनीतिक क्रियाकलाप को प्रभावित करते हैं। विदेशी व्यापार राज्यों के राजनीतिक संबंधों को घनिष्ठ बनाता है। विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय नियम विदेशी व्यवसाय को नियंत्रित करते हैं। विकसित देशों द्वारा विकासोन्मुख देशों को दी जाने वाली आर्थिक सहायता, व्यापार और भुगतान समझौते अंतर्राष्ट्रीय संबंध के विद्यार्थी की अभिरुचि के विषय हैं। आठवां बिंदु है सैनिक संगठनों और राजनीतिक गुटों का अध्ययन। द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात साम्यवादी गुट, स्वतंत्र समाज, गुट निरपेक्ष राज्य, अरब समुदाय, अफ्रीकी देश, जी एट, जी फिफ्टीन जैसे अनेक राजनीतिक गुट अस्तित्व में आए हैं। ये राजनीतिक गुट संयुक्त राष्ट्र संघ के मंच पर अथवा उसके बाहर अनेक मामलों पर मिलजुल कर कार्य करते हैं। इन गुटों को जोड़ने वाले तत्वों, उनके मतभेदों तथा विवादों का अध्ययन अंतर्राष्ट्रीय संबंध की विषय वस्तु के अंतर्गत आता है।